हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? गुड इवनिंग। स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गजानन्द जी के गजानंद वर्मा में। तो दोस्तों सबसे पहले ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दो, क्लास अपनी लाइव चल रही है तो जल्दी से जल्दी जितने भी अपने साथी जुड़ रहे हैं तो सारे अभी शेयर कर दो। आज बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट अपना मारवाड़ का राठौड़ वंश, उनसे संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो मैं आपको करवाने जा रहा हूँ। तो जितने भी आपको प्रश्न आ रहे हैं वो साथ साथ में कमेंट में बताएं, ऑनलाइन चैट के अंदर बताएं, और साथ साथ के अंदर जो प्रश्न मैं पूछूंगा उसको आप ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से मुझे सही जवाब ज़रूर दें। और साथ में ये थंबनेल इसलिए लगाया है क्योंकि ये भी क्लास मेरी एक अंशु जी के ट्रिक अपने यूट्यूब चैनल अंशु जी के जो चैनल है उसके ऊपर मेरा डाला हुआ है। तो दोस्तों करते हैं शुरू आज का पहला क्वेश्चन आज अपना। <clears throat> तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें सभी साथी। तो करते हैं शुरू। पहला क्वेश्चन है कि राव जोधा मारवाड़ का शासक कब बना था? अब जोधा, राव जोधा, राव जोधा मारवाड़ का राजा कब बना था? बताओ भी कब बनियो, जल्दी जल्दी सागे सागे ऑनलाइन के अंदर बताओ भी, कमेंट कर करके बताओ, मैं सारा बताऊंगा एकदम सही उत्तर सारा हूँ। तो राव जोधा मारवाड़ का जो प्रथम जो शासक बना था कब बना था, प्रश्न ये है अपना। तो राव जोधा बना था चौदह सौ तिरपन ना गुरुजी, चौदह सौ अड़तालीस ना, चौदह सौ चौवालीस कोनी, तो कद बनियो चौदह सौ अड़तीस के अंदर। यानी राव जोधा पहली बार जो अपना शासन राजा बना था उस वक्त सन क्या था, चौदह सौ अड़तीस था। आजकल क्या है कि एग्जाम में कई बार सन पूछ लेते हैं। तो राव जोधा, राव जोधा के बारे में जान लेते हैं। राव जोधा को क्या कहा जाता है? मारवाड़ का जो कहते हैं ना वास्तविक संस्थापक। वैसे तो वास्तविक संस्थापक कौन है भाई? राव चूड़ा है, ठीक है। लेकिन अगर हमें पूछ ले राव चूड़ा वास्तविक संस्थापक पूछ ले तो राव चूड़ा है। लेकिन अगर हमें पूछ ले गोपीनाथ शर्मा के अनुसार कौन है, गोपीनाथ शर्मा के अनुसार, तो गोपीनाथ शर्मा के अनुसार है राव जोधा। गोपीनाथ शर्मा के अनुसार मारवाड़ के राठौड़ वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है राव जोधा को। उसके बाद राव जोधा है, इसने क्या की थी और सामंत व्यवस्था शुरू, ये जो सामंत प्रथा थी ना, सामंत प्रथा, सामंत प्रथा का राव जोधा को क्या कहा जाता है? वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। यानी अगर हमें पूछ ले कि सामंत प्रथा का वास्तविक संस्थापक राठौड़ वंश में कौन था, तो कौन है अभी? राव जोधा। हाँ धन्यवाद सभी साथ, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दो, बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न है। साथ साथ में मैं आपको जो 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 भी राजा आएगा उससे संबंधित सारी बातें करवाऊंगा, तो जल्दी जल्दी आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ आज मैं आपके लिए। तो दोस्तों शेयर करना मत भूलना, वीडियो को लाइक कमेंट जरूर करें। साथ में ये भी बताएं जो मैं इसकी जो प्रश्न पूछूंगा वो आप कमेंट के माध्यम से मुझे ज़रूर बताएं, ठीक है। <clears throat> तो राव जोधा की बात कर ली, तो राव जोधा चौदह सौ अड़तीस से राव जोधा का शासनकाल रहा था चौदह सौ नवासी तक, यानी चौदह सौ नवासी तक राव जोधा का शासनकाल रहा था। तो राव जोधा के बारे में अगर बात करें तो राव जोधा के समय क्या हुई थी, जो मारवा मेवाड़ के कुंभा थे, महाराणा कुंभा, और मारवाड़ के कौन है, राव जोधा, इनके बीच में जो आवल बावल की संधि हुई थी, तो ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है कि आवल बावल की संधि किन राजाओं के बीच हुई थी। तो आवल बावल की जो संधि हुई थी वो राव जोधा और कुंभा के बीच में ये संधि हुई थी, ठीक है। और इसके अंदर जो सीमा निर्धारण की गई थी, यानी कि मेवाड़ जो बीच के अंदर जैसे इधर वाला ये क्या है अभी मारवाड़, एक मिनट मैप बना देता हूँ, जैसे ये इस प्रकार से अपना ये राजस्थान है, यहाँ पर आ गया मारवाड़ क्षेत्र, यहाँ पर कौन सा है मेवाड़ क्षेत्र। तो इनके बीच में जो सीमा का निर्धारण हुआ था, जो सीमाओं जो को निर्धारण हुआ वो हो अठे बीच में एक स्थान पड़ा जका नाम है जठई मेहंदी प्रसिद्ध है। मेहंदी कटाई प्रसिद्ध है, तावड़ सा बताओ कमेंट करके। मेहंदी है सोजत की पाली की प्रसिद्ध है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर जो आवल बावल की संधि है वो भी राव जोधा और कुंभा के बीच में हुई थी, ठीक है दोस्तों। अब करते हैं दूसरा प्रश्न स्टार्ट। ये रहा आपकी स्क्रीन पर दूसरा क्वेश्चन कि राव सातलदेव के समय घुड़ला महोत्सव की शुरुआत कब से हुई थी। अब बताओ भाई, घुड़ला महोत्सव, घुड़ला क्यों मनाई जाए घुड़ला महोत्सव बा भी पढ़ांगा, लेकिन हुई कब थी शुरुआत ये बताओ। तो राव सातलदेव के समय अगर बात करें, देखो भाई किताबों में अलग अलग चीज़ें लिखी मिले। राव सातलदेव के हो कि एक बार पिम्पाड़ नाम की जगह ही कठे जोधपुर के अंदर, पिम्पाड़ जोधपुर, पिम्पाड़, तो पिम्पाड़ जोधपुर के अंदर के करना नागरी गणगौर की पूजा करना नागरी, कुण करना नागरी, छोरियां करना नागरी कुंवारी। तो बान के काम करियो, अजमेर को एक हाकिम मल्लू खां था। कौन था? अजमेर का हाकिम मल्लू खां का सेनापति, हाकिम मल्लू खां का सेनापति था। कौन था हाकिम मल्लू खां का सेनापति? घुड़ले खां था। घुड़ले खां के काम करियो, सारी छोरियां अठू उठा ले गयो। ये बात को पतो चलियो तो घुड़ला पीछे कौन गयो? सातल देव गयो। आ लड़कियां छुटा के ले बिंग बाद में के काम करियो, इन मार भी दियो। यानी क्या बतावा बंचा के सारी लड़कियां ले बिंग बाद में राव सातल देव घायल हो गयो। घायल हो बाद में राव सातल देव की क्या होगी, मृत्यु होगी। लेकिन लेकिन घुड़ले की एक पुत्री जकी को नाम की हो गिंदोली। गिंदोली तो गिंदोली आगे क्या बतावे के काम करियो, यानी जैसे आपनो घुड़ला नृत्य किया हुआ है, घुड़ला एक जो नृत्य है कब बनाई जाए, घुड़ला त्योहार कद है, तो और ये एक ही चीज़ है मारवाड़ में जुड़ी हुई है, ठीक है। तो गिंदोली के काम करियो, राव सातलदेव ने आगे अनुमति मांगी कि मैंने ये काम करो थे, मेरा कहने के अनुसार एक त्यौहार बनाना चाहिए। तो राव सातलदेव ने उसे अनुमति दे दी थी। अब ये त्यौहार बनाया कैसा जाता है ये सुनो आप। देखो <clears throat> गिंदोली ने महाराजा सातलदेव से अनुमति प्राप्त कर पिता घुड़ले खां की याद में घुड़ला त्यौहार प्रारंभ करवाया था। कण करायो? सात जिंगी पुत्री है जका नाम है घुड़ले खां की पुत्री, जिसका नाम क्या है? गिंदोली। गिंदोली शुरुआत कराई दिया, ठीक है। तो कद मनाई जाए गुरुजी घुड़ला त्यौहार? घुड़ला त्यौहार मनाया जाता है चैत्र, नोट करते रहो साथ साथ में, चैत्र कृष्ण अष्टमी को। घुड़ला त्यौहार कब मनाया जाता है? चैत्र कृष्ण अष्टमी को, अष्टमी। तो चैत्र कृष्ण अष्टमी को क्या मनाया जाता है? घुड़ला त्यौहार मनाया जाता है। उसके बाद गुरु जी और की भी चैत्र कृष्ण अष्टमी और कोई त्यौहार आवे कि बिल्कुल आवे, घुड़ला महोत्सव तो आई गयो, बिंगे बाद में शीतला अष्टमी भी आवे। शीतला अष्टमी लिखते रहो साथ साथ में। शीतला अष्टमी भी कब आती है?
उसी दिन आती है, ठीक है, चैत्र कृष्ण अष्टमी को। और ऋषभदेव जयंती भी इसी दिन आती है, ठीक है, चैत्र कृष्ण अष्टमी को। अब गुरुजी वो और तो सारी बात बता दी, नृत्य किया हुआ है, नृत्य देखो किया हुआ है। एक छिद्रित मटको ले लियो जी, ये वो लियो मटको, ये मटका के अंदर क्या कर लिया, बेज निकाल लिया, छेद कर लिया, ठीक है, समझ गया, ये छेद कर लिया, ठीक है। इन अंदर क्या रख दियो, एक दीपक रख दियो। अब दीपक रख देंगे मैं एक छोटो सो ओ लियो दीपक रख दियो, ठीक है। इन दीपक ने रखे अंदर फिर सिर के ऊपर मेल गई नृत्य जो करी जावे वो कौन सो नृत्य है, घुड़ला नृत्य है, ठीक है। तो गुरुजी शुरुआत कद हुई, तो शुरुआत हुई थी घुड़ले नृत्य की शुरुआत हुई थी, कब हुई थी, जब चौदह सौ बानवे में उसकी मृत्यु हो गई, चौदह सौ बानवे में इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब करते हैं आगे वाला क्वेश्चन शुरू। साथ साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें भी सभी साथी। ये लो, मारवाड़ के किस शासक ने खानवा के युद्ध में अपनी सेना राणा सांगा के सहयोग हेतु भेजी थी? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार पूछा जा चुका है, पटवार में भी पूछा गया है, राजस्थान पुलिस में भी इसे पूछा गया है। ध्यान रखना कि मारवाड़ के किस शासक ने खानवा के युद्ध में अपनी सेना राणा सांगा के सहयोग हेतु भेजी थी। अब खानवा का युद्ध सारा ध्यान है, खानवा का युद्ध कद होयो, पंद्रह सौ छब्बीस के अंदर, सत्ताईस के अंदर होयो। खानवा का युद्ध कद होयो भी पंद्रह सौ सत्ताईस के अंदर। तो बिन टाइम में राजा कुण हो, देखो याद किया करा, राजा कुण हो और गयो कुण हो सेना लेगी, बाबी चीज ध्यान में रखनी पड़ेगी। है प्रश्न किया कि मारवाड़ के किस शासक ने खानवा के युद्ध में अपनी सेना भेजी थी। अब प्रश्न हुआ सारा कठी थे मालदेव ना कर गई, क्योंकि मालदेव तो सेना लेके गए हो, लेकिन बीटे में राजा कौन हो, राजा हो गांगा, राव गांगा, गांगा था तो सांगा था, याद रख लियो, ठीक है। जब मारवाड़ में गांगा था तो मेवाड़ में कौन था, सांगा था, ठीक है। तो सेना ले अगर अपन पूछ ले शासक कौन था, तो शासक कौन हो गया, गंगा था। सेना कौन लेकर गया था, सेना लेकर गया था मालदेव, ठीक है। मालदेव ने भेज दियो सेना लेके, चार हजार सैनिक लेके गए, ठीक है। इतिहास के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण युद्ध हुआ था सत्रह मार्च को, सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को कौन सा युद्ध हुआ था, खानवा का युद्ध, ठीक है। धन्यवाद साथियों, जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो, मैं सारी चीज़ आज यहाँ पर समझाने वाला हूँ आपको। ठीक भी यहीं पर एक और है, एक तो दियो प्रश्न पूछ लियो मारवाड़ को जोधपुर को, जोधपुर को राजा कौन है, जोधपुर को गुरुजी राजा हो बिन टाइम का गांगा, लेकिन सेना कण भी ले गए मालदेव। तो अठा पूछिए कि मारवाड़ के किस शासक ने भेजी थी, तो शासक उस वक्त कौन था, गांगा था, ठीक है। और बीकानेर की अगर पूछ ले, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दो क्वेश्चन यहाँ से, तो बीकानेर की अगर पूछ ले तो उस वक्त बीकानेर का राजा तो जैतसी था, लेकिन सेना लेकर कौन गया था, कल्याणमल, जैतसी का पुत्र जिसका नाम क्या था, कल्याणमल, कल्याणमल सेना लेकर गया था, ठीक है। अब देखो आगे वाला क्वेश्चन, बताओ भाई कि गिरी सुमेल के युद्ध में जो जनवरी 1544 के अंदर हुआ था गिरी सुमेल का युद्ध, तो उपस्थित इतिहासकार की कौन सी कृति युद्ध का वर्णन करती है? बताओ भी, गिरी सुमेल को युद्ध कौन सी कृति वर्णन करना नागरी है? <clears throat> गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ था? 1544 के अंदर हुआ था। देखो अब मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ से सारी चीज़ थोड़ा सा जूम कर देता हूँ मैं इसे। अब देखो गिरी सुमेल का युद्ध जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस में हुआ, ठीक है। किंग किंग बीच में हो गुरुजी? गिरी सुमेल को युद्ध शेर शाह सूरी और मालदेव के बीच में हो। तो क्या गुरुजी ओ वर्णन कौन सी किताब के अंदर मिला है? मुंतखब उत तवारीख गुरुजी या तो किताब को नहीं, या तो किताब है बदायूनी है। किंग मुंतखब उत तवारीख है बदायूनी की, जो हल्दी घाटी के युद्ध में उपस्थित था ये, ठीक है। ध्यान रखना मुंतखब उत तवारीख के लेखक कौन है? बदायूनी, बदायूनी। तो वो हल्दी घाटी के समय उपस्थित हो। जो बदायूनी वो है जका लास्ट के अंदर युद्ध के बाद में राजपूतों के खून से अपनी दाढ़ी को रंगा था, वो बदायूनी है, ठीक है। तारीख राजस्थान गुरुजी नाम से कौन जचा है? तो तारीख रसीदी गुरुजी नाम कौन जचा है? तो कौन सो है? तारीख फिरोज शाही, ठीक है। कई जगह अठा भी दूसरा नाम मिला तारीख शेरशाही, ध्यान रखना ये भी चीज़, तारीख शेरशाही भी इसका नाम है मिलता है। तो पारसी इतिहासकार मौजूद कौन था, उपस्थित कौन था? लंबो सारो नाम है, कॉपी पेन ले लियो। याहया बीन, याहया बीन, ठीक है, याहया बीन अहमद, अहमद, अभी तो मिटा दूँ क्यों जगह कौन रही फिर। याहया बीन अहमद अब्दुल शाह सर हिंदी, अब्दुल शाह सर हिंदी, ठीक है, लिख लियो नाम ने। और इस युद्ध के अंदर गिरी सुमेल के युद्ध के अंदर क्या हुआ था कि गिरी सुमेल के अंदर याद रखना आपको पता ही होगा, शेर शाह सूरी ने कहा था कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की क्या खो देता, बादशाहत खो देता। जिस किसने कहा था ये बात? ये बात कही थी शेर शाह सूरी ने कि वह मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की क्या खो बैठता, बादशाह। और इस युद्ध के अंदर मालदेव भाग गया था क्योंकि शेर शाह सूरी ने कूटनीति का प्रयोग किया था, ठीक है। तो जका मालदेव का जका बहुत वीर जका हा के हा बिना सैनिक हा, जेता और कुप्पा। कौन थे भाई? जेता और कुप्पा। जेता और कुप्पा, जेता और कुप्पा बहुत बढ़िया तरीके से लड़िया, लेकिन फिर कोई इलाज को नहीं, हार गया आपा लास्ट के अंदर, क्योंकि मालदेव स्वयं छोड़कर युद्ध का मैदान भाग गया था। तो उसके ऊपर भी एक बात कही थी, याद रखना, नोट कर लो साथ साथ में, मैं जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूँ, आराम से दुनिया पढ़ाती आई है, हमें अब जल्दी जल्दी सीखना है। तो उस वक्त शेर शाह सूरी ने एक बात कही थी, कॉपी पेन सागे गए नए तो लिख ले लियो सागे, क्योंकि कथन आजकल बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा है। तो शेर शाह सूरी भी टाइम एक बात कही, काश जेता हुए कुप्पा जैसे वीर मेरे पास होते तो मैं एक छत्र हिंदुस्तान का क्या होता, बादशाह होता। के कहो गुरुजी वो जो बताओ, शेरशाह सूरी कहो, शेरशाह सूरी, ठीक है, जो वास्तविक नाम की फरीद खां। शेरशाह सूरी की बात की, बोलियो काश जेता वह कुप्पा जैसे वीर मेरे पास होते तो मैं आज एक छत्र हिंदुस्तान का शासक होता। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो साथियों। ऑनलाइन जितने भी आए हुए हो वो सारे के सारे कमेंट बॉक्स के माध्यम से सारे साथ साथ में बताओ। मैं देख नहीं सकता, मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है, तो इसलिए मैं देख नहीं सकता, ठीक है। तो अगर देखता रहूँगा साथ साथ में तो फिर पढ़ाएगा कौन, ठीक है। कमेंट बॉक्स में मैं चला जाऊँगा वहाँ पर, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो। अब देखो गुरु जी बहुत बढ़िया प्रश्न ले ले गया होगा, आप आपकी पढ़ाई करो, क्या लगे ये बढ़िया सारा कमेंट करके जरूर बताइए किसा प्रश्न आया है आज का पहलो दिन का, ठीक है। कल तो जकी क्लास शुरू करी थारी कौन सी करी गुरु जी ज्योग्राफी कराई। अब बताओ प्रश्न देखो क्वेश्चन नंबर पाँच, कि गिरी सुमेल युद्ध के पश्चात शेरशाह सूरी ने जोधपुर किले का कार्यभार किसे सौंप दिया था। देखो गिरी सुमेल को युद्ध जीत गयो, कौन जीत गयो? शेरशाह सूरी जीत गयो, क्योंकि कूटनीति को प्रयोग करियो, जेता कुप्पा मारी गया। तो किन सौंप के गयो? ईसा खां, ख्वास खां, वीरमदेव, कल्याणमल। किन सौंप के गयो भाई? कल्याणमल तो सागा हो किंग है, किंग सागा हुआ वो? शेरशाह सूरी के सागा हुआ वो, क्योंकि मालदेव ने आक्रमण किया था इसके पिता के ऊपर, जैतसी के ऊपर। कौन सी युद्ध के अंदर? साहिबा पाहिबा के युद्ध के अंदर, जिसके अंदर जैतसी की क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। इन तो कौन सौंपा है? वीरमदेव ना गुरुजी। खवास खां, खवास खां होश के गुरुजी, ठीक है। तो खवास खां को नहीं सौंपा था, ईसा खां को सौंपा था, ठीक है। खवास खां को नहीं सौंपा था, ईसा खां। क्या हुआ था? शेरशाह सूरी ने जोधपुर का प्रशासन खवाजा खां, यानी खवास खां है यहाँ पर, लेकिन खवाजा खां है वो, ठीक है, और ईसा खां नियाजी को सौंपा था। तो इसका ए ऑप्शन सही होगा, ध्यान रखना। क्या हुआ था कि जोधपुर को जब जीत गया था शेरशाह सूरी गिरी सुमेल का युद्ध पंद्रह सौ चौवालीस में जो हुआ था, उसके बाद ईसा खां को यह कार्यभार सौंप कर वह कहाँ चला गया था? दिल्ली चला गया था। बाद में क्या हुआ, पंद्रह सौ पैंतालीस के अंदर शेरशाह सूरी गेड़ो एक बार कठे कालिंजर अभियान। गुरुजी कालिंजर कठे? कालिंजर पड़े उड़ीसा के अंदर। कालिंजर कहाँ है भाई? उड़ीसा के अंदर, ठीक है। तो कालिंजर अभियान के अंदर गेड़ो बठे के हो कि एक बारूद में आग लग गई, आग लगने के कारण क्या होगी? मृत्यु होगी। किंगी मृत्यु होगी? शेरशाह सूरी की। जो ही शेरशाह सूरी की मृत्यु हो जाएगी, वापिस मालदेव किसके ऊपर अधिकार कर लेगा? मालदेव वापिस जोधपुर के ऊपर अधिकार कर लेगा, ठीक है, ये भी ध्यान में रखना। उसके बाद गुरुजी प्रश्न तो ठीक ठीक सही लगे लग गए कौन लगे कमेंट करके सारा जरूर बताओ, ठीक है। तो क्योंकि गिरी सुमेल के युद्ध के पश्चात ईसा खां और ख्वाजा खां को सौंप कर ये चला गया था। और इस दुर्ग के ऊपर शेरशाह सूरी का अगर हमें पूछ ले दिन दिन पूछ ले कितने दिनों का अधिकार रहा था, तो पाँच सौ चौबीस दिन अधिकार रहे हो, किंग रहे हो? शेरशाह सूरी को रहे हो, ठीक है। तो जो भी लाइव जुड़े हुए हैं तो भाई सीधी सी बात है कि मैं अगर कमेंट देखना शुरू कर दूंगा तो फिर पढ़ाएगा कौन आपको, ठीक है। तो उसके बाद आगे वाला क्वेश्चन, ठीक है, ये देखो, तो कमेंट नहीं देख सकता मैं साथ साथ में आपके।
थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी, बीच में रोकना पड़ गया था थोड़ा सा वीडियो, कोई बात नहीं। चलो अब वापस करते हैं शुरू। तो देखो भाई आगे वाला क्वेश्चन अपना कि निम्न में से कौन सा नाटक महाराणा जसवंत सिंह द्वारा रचित नहीं है? जी महाराणा जसवंत सिंह लेखक ही हो गए। हाँ बिल्कुल लेखक हो। महाराणा जसवंत सिंह वही महाराणा जसवंत सिंह है जिसकी मृत्यु पर औरंगजेब ने कहा था आज कुफर का दरवाजा नहीं, आज मेरा धर्म विरोधी मारा गया। ठीक है, यानी कि आज कुफर का दरवाज़ा टूट गया, ये बात उसने कही थी औरंगजेब ने। ठीक है, तो कट्ठे हुई गुरुजी इनकी मृत्यु, मृत्यु हुई 22 नवंबर सोलह सौ अठहत्तर में जमरूद अफगानिस्तान के अंदर हुई। किंग मृत्यु? जसवंत सिंह की मृत्यु हुई। तो गुरुजी इनकी मृत्यु बठ हुई, वो लेखक भी हो गए। हाँ बिल्कुल हो। देखो भाई नाटक लिखीड़ा कौन सा कौन सा है मैं सारा बता दूं। अनुभव प्रकाश, अनुभव प्रकाश किसका लिखा हुआ है? अनुभव प्रकाश लिखा हुआ है भाई जसवंत सिंह को लिखे हुआ है। ठीक है, सिद्धांत बोध, सिद्धांत बोध किसका लिखा हुआ है? सिद्धांत बोध भी लिखा हुआ है किसका? जसवंत सिंह का ही लिखा हुआ है। प्रबोध चंद्रोदय ये भी किसका लिखा हुआ है? जसवंत सिंह का। नायिका भेद किसका लिखा हुआ है? जसवंत सिंह का। तो गुरु जी और तो आया ही को नहीं। तो जसवंत सिंह ने कालगे महा अवतार चरित्र लिखी, कण लिखी? नरहरिदास ने। इनमें से आपको ये बताना है कि कौन सा ग्रंथ जो कौन सा नाटक नहीं लिखा है, तो इसका ऑप्शन होगा बी, सार नहीं लिखा था जसवंत सिंह ने। ठीक है, ये भी ध्यान रखना। और बाकी इनसे संबंधित जितने भी जसवंत सिंह के जो रचित नाटक हैं वो सारे के सारे मुझे जल्दी से कमेंट में बताओ। ठीक है, उसके बाद ये प्रश्न आज का बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये आप सभी को बताना है कि शेखावत जी का तालाब किस रानी ने बनवाया था। मुझे प्रश्न तो कौन सुने आज तक है। शेखावत जी को तल, तालाब कुछ रानी बनायो? जसवंत का, जसवंत ने हाँ बिल्कुल बनायो। जसवंत कौन सो बनायो? सोलह सौ तिरसठ के अंदर बनायो। कौन सो बनायो गुरुजी? सोलह सौ तिरसठ ईस्वी के अंदर राय का बाग कल्याण सागर बनाया था, जिसको जो तालाब बनाया था जिसको आधुनिक में क्या कहते हैं? रातानाडा कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? रातानाडा कहते हैं। ठीक है, ये बीच में फोन भी आ गया था, कोई बात नहीं, चलो अपने करते हैं शुरू फिर वापस। शेखावत जी का तालाब किस रानी ने बनाया था? तो गुरुजी जसवंत जसवंत ने तो बनवाया था। कौन सा बनाया था? सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में राय का बाग, कल्याण सागर ये बनवाए थे, जिसको रातानाडा कहते हैं। इस प्रश्न का उत्तर सभी कमेंट में दें भाई। मैं आपको ये आवाज़ का प्रश्न पूछ रहा हूँ, जो भी कमेंट में सही उत्तर देगा मैं उसको पिन कर दूंगा। आगे करते हैं शुरू, ज़्यादा लंबी क्लास नहीं लगाएंगे, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे अपने। ठीक है, अब देखो गुरुजी श्यामलदास ने किस शासक को जहांगीर का नमूना कहा है? अब श्यामलदास किस शासक ने किसका है? श्यामलदास कौन है? श्यामलदास वही है जो उसने वीर विनोद लिखी थी। क्या लिखी थी? वीर विनोद। वीर विनोद के लेखक कौन है? श्यामलदास है। बार बार एग्जाम में पूछा जा रहा है कि वीर विनोद के लेखक कौन है, तो वीर विनोद के लेखक हैं श्यामलदास। ध्यान रखना, वीर विनोद के लेखक कौन है? श्यामलदास। तो श्यामलदास जी किस शासक की तुलना करी है? जहांगीर का नमूनो, यानी जहांगीर का बरगु ही हो आस की है, जहांगीर आस की को नहीं होगा चोखो।
प्रेम कौन करता होगी सारा दिन भी मरगो ही वो है। तो कौन सो होना चाहिए बताओ गुरुजी। देखो अजीत सिंह होगी ना, अजीत सिंह ने तो सानी कौन मिलियो, क्योंकि औरंगजेब बहुत परेशान करियो। अजीत सिंह हत्या कौन करी? बख्त सिंह करी। क्यों? फिर अभय सिंह, अभय सिंह इस समय क्या हुआ था गुरुजी? अभय सिंह इस समय होयो जरूर हो कुछ न कुछ की घटना घटित हुई, कमेंट बॉक्स में बताओ। खेजड़ली आंदोलन नहीं, वो खेजड़ी जो घटना हुई थी वो किसके समय हुई थी, कब हुई थी, सारे के सारे कमेंट करके बताएं, ठीक है। तो बंचियो गुण विजय सिंह बंचियो। देखो तो विजय सिंह है, विजय सिंह ने क्या किया है, विजय सिंह बहुत ज़्यादा थोड़ो सो के प्रेमी आदमी हो, ठीक है। किस आगे प्रेम कर बैठे हो, एक गुलाब राय नाम की एक गुलाब राय नाम से एक पासवान थी, उसको अपनी पत्नी बना लिया था। गुलाब राय था थी कौन? गुलाब राय को वीर विनोद के श्यामलदास ने क्या कहा है? मारवाड़ की नूरजहाँ कहा है, मारवाड़ की नूरजहाँ। और वो किसकी पत्नी बनी थी? विजय सिंह की पत्नी बनी थी। और वो अणदाराम ओसवाल का नाम का कोई एक व्यक्ति था, ठीक है। तो उसकी पहले ये सेविका थी, उसके ऊपर ये मोहित हो गया था विजय सिंह, और मोहित होने के बाद उससे शादी कर ली। तो गुलाब राय को क्या कहा जाता है? बाद में गुलाब राय की वहाँ के सरदारों ने दिन के अंदर ही क्या कर दी थी? हत्या कर दी थी। सत्रह सौ बानवे ईस्वी में, छब्बीस अप्रैल सत्रह सौ बानवे ईस्वी में इसकी क्या कर दी थी? हत्या कर दी थी। तो श्यामलदास के किस शासक को जहांगीर का नमूना कहा जाता है? तो वो कौन सा होगा? विजय सिंह होगा, ठीक है। तो विजय सिंह को क्यों कहा जाता है वो मैंने आपको बता ही दिया। इसकी एक पत्नी थी जिसका नाम गुलाब राय था, और गुलाब राय को क्या कहा जाता है अभी? जोधपुर की नूरजहाँ कहा जाता है, जिसने गुलाब सागर बनाया था, रानी सागर तालाब बनाया था, ठीक है, ध्यान रखना। आगे चलते हैं भाई, आगे वाला क्वेश्चन है कि मुगल बादशाह, ये कथन बहुत ही महत्वपूर्ण है। गुरुजी कथन क्यों लिया हो, क्यों कथन आजकल एग्जाम में पूछने लग गया तो कथन तो लेना पड़सी। तो कथन ये है, देख लो वो कथन आज को कि मुगल बादशाह अपनी विजयों में से आदि में से विजयों में से आदि के लिए राठौड़ों की तलवारों के एहसानमंद थे। ये कथन किसने कहा है? भाई बहुत बढ़िया बढ़िया कथन है, सारा सारा कथन को एक वीडियो बना के लिए दूंगा था ना मैं सारा, ठीक है। तो वह कथन जितना भी है वह सारा का सारा एक वीडियो के अंदर अलग ही डाल दूंगा, लेकिन ये राठौड़ वंश चल रहा था तो राठौड़ वंश के बीच के अंदर आ गया तो आ गया तो भाई बताना पड़ेगा। तो ये बात कही थी कर्नल जेम्स टोड ने, राजस्थान के इतिहास के पिता कर्नल जेम्स टोड, जिनको घोड़े वाला बाबा कहा जाता है, जिन्होंने the annals and the antiquities of Rajasthan लिखी थी, जिनके गुरु क्या थे? जैन यति ज्ञानचंद्र इनके क्या थे? गुरु थे, ठीक है। तो कर्नल जेम्स टोड ने ये बात कही थी। वीडियो को शेयर करो भी ज़्यादा से ज़्यादा। अब धीरे धीरे रोजाना क्लासें डालेंगे, अभी तो ये चल रही है, लेकिन जो जैसे ही कोरोना के बाद छुट्टी मिलेगी वैसे ही बोर्ड के ऊपर आपकी लाइव क्लास अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो, जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब थे ये सोचता हूँ सब्सक्राइब को किया कहो इतना दिन कौन कहो, क्यों कहो? क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ले ज्ञान आ रही हूँ, मन ने कोई मुनाफा कौन चाहिए, ठीक है। तो सारा का सारा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि हर एक बच्चा के भी फायदा होगा, ठीक है। तो ये बात किसने कही थी? कर्नल जेम्स टोड ने कही थी।
इसकी पीडीएफ है वो टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम नाम है जो अपना पहले यूट्यूब चैनल था उसी के नाम से था, ठीक है। तो मोटा राजा उदय सिंह के पुत्र किशन सिंह ने कब किशनगढ़ राज्य की स्थापना करी? गुरु जी बताओ, किशनगढ़ की स्थापना कब करी? अब आप बताओ भी, किशन उदय सिंह, पहले तो ये ध्यान में रखो, उदय सिंह, उदय सिंह है कौन? उदय सिंह वही है जिसने चंद्रसेन का ये पुत्र है उदय सिंह, ठीक है। उदय सिंह किसका पुत्र है? चंद्रसेन का पुत्र है। अब चंद्रसेन ने तो अधीनता नहीं स्वीकार की थी मुगलों की, लेकिन उदय सिंह ने क्या कर ली थी? अधीनता स्वीकार कर ली थी और अकबर ने इसे मोटा राजा की उपाधि दी थी। अकबर ने इसे क्या दी थी? मोटा राजा की उपाधि दी थी। तो उसके बाद उसने क्या किया, इसके समय ही इसका एक पुत्र था जिसका नाम था किशन सिंह। क्या नाम था? किशन सिंह। किसका पुत्र है भाई? उदय सिंह का पुत्र है किशन सिंह, ठीक है। अब किशन सिंह के काम करियो, जोधपुर का राठौड़ों पृथक हो गई, एक अलग राज्य की स्थापना कर दी। कौन सा की? किशनगढ़ की, ठीक है। तो किशनगढ़ राज्य की स्थापना कर दी थी। कद करी? अब वो सन बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि सन तो बहुत ज़्यादा पूछे जावे। अब तो उदय सिंह से संबंधित मैंने बता दिया, किशन सिंह ने एक अलग से ही राज्य की स्थापना कर दी थी। तो ये भी आपको कमेंट के माध्यम से बताना है इनमें से कौन सा उत्तर सही होगा, ठीक है। ये जब सारे क्वेश्चन के उत्तर मैं बताता रहूँगा फिर आप यानी कि कमेंट पर गौर नहीं करोगे, ठीक है। अब आगे वाला क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ। ये रहा आपके आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। महाभ्रातिव की उपाधि किस शासक को बादशाह औरंगजेब ने दी थी? बताओ भाई सारा। करण सिंह, अनूप सिंह, सूर सिंह, दलपत सिंह। गुरुजी इतनी देर तो जोधपुरा चला, इब के नाम कौन सुन रहा जोधपुरा नाम, जोधपुरा नाम कौन सुन रहा, लेकिन अब का किंग आ गया, अब का है वो क्वेश्चन है बीकानेर को राठौड़ वंश को क्वेश्चन आ गया, ठीक है। देखो भाई महाभ्रातिव की उपाधि और इसी को महाराजा जके व्यक्ति ने आ उपाधि दी भी आ और के महाराजा कहकर बुला रहा था, ठीक है। तो ये उपाधि किसको दी थी? करण सिंह, अनूप सिंह, सूर सिंह, दलपत सिंह। बताओ भाई दलपत सिंह तो किसके समकालीन था? जहांगीर के समकालीन था, ठीक है। जहांगीर के बाद शाहजहां बना था। उसके बाद यो कोनी तो सूर सिंह, सूर सिंह भी कोनी, क्योंकि सूर सिंह किंग कद तक रहे? सोलह सौ इकतीस तक रहे, ठीक है। फिर भी बाद में कर्ण सिंह रहे सोलह सौ उनहत्तर के अंदर, ठीक है। हालांकि धर्मत के युद्ध और दोराई के युद्ध के बाद औरंगजेब राजा बन गया था। तो उसके बाद राजा आया था अनूप सिंह। तो अनूप सिंह को क्या, कौन सी उपाधि दी थी औरंगजेब ने? महाभ्रातिव की उपाधि दी थी, साथ में महाराजा कहकर इसे का पुकारा था, ठीक है। अनूप सिंह के बारे में अगर मैं बात करूं तो अनूप सिंह का जो काल है वो उस्ता कला का स्वर्ण काल था। कौन सी कला को? उस्ता कला को। आजकल तो उस्ता कला बंद हो रही है, क्या आजकल तो जो आज क्या हुआ कि सारा अब तो क्या हुआ कि उस्ता कला बंद हो चुकी है। क्यों हो रही है गुरुजी बंद? बंद ये हो रही है कि कोरोना वायरस आ रही है। कोरोना वायरस के कारण कोई करा कौन उसका इलाज की है, सारा मजबूरी हो रही है। तो ठीक है, तो अनूप सिंह के समय गुरुजी उस्ता कला की पर आदमियों पर है ना उल्टा पर है, ठीक है, ध्यान में रखियो, उस्ता कला की पर है, उल्टा पर है, ठीक है। तो उस्ता कला का जो स्वर्ण काल था वो किसका था? उस्ता कला का स्वर्ण काल अनूप सिंह का था, ठीक है। और अनूप सिंह के समय आनंद राम ने पहली बार किसका हिंदी में अनुवाद, राजस्थानी भाषा में अनुवाद किया था? तो आनंद राम ने पहली बार गीता का। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, नोट कर लें साथ साथ में। अनूप सिंह के शासनकाल में आनंद राम ने गीता का राजस्थानी भाषा में अनुवाद किया था। कौन सी भाषा में अनुवाद किया था? राजस्थानी भाषा के अंदर अनुवाद किया था। उसके बाद अनूप सिंह के समय देखो, अनूप सिंह से संबंधित मैं आपको और बात बताऊं तो अनूप सिंह के समय जब प्राचीन समय के अंदर अगर बात करें कि भी उस समय इसका वास्तविक कलाकार किसको कहा जाता है, तो वास्तविक कलाकार कहा जाता है हिसामुद्दीन उस्ता को। हिसामुद्दीन उस्ता, हिसामुद्दीन उस्ता के बाद वर्तमान में कौन है? वर्तमान में इसका हनीफ उस्ता। कौन है? हनीफ उस्ता। वर्तमान में वो जो कलाकार है बिंगो नाम है हनीफ उस्ता, ध्यान रखना। तो ये बात हो गई किससे संबंधित हो गई? अनूप सिंह से संबंधित। ठीक है दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करो, मैं तभी आपके लिए रोजाना क्लासें लेकर आऊँगा। और इस क्वेश्चन का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से देना है कि जोधपुर व जैसलमेर के शासकों के मध्य परगना पोकरण के अधिकार को लेकर जो विवाद हुआ था उसका निपटारा किस शासनकाल में हुआ था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। देखो पहले तो ध्यान रखना, ये प्रश्न आपने सुना भी नहीं होगा शायद, और इसका उत्तर मैं आज नहीं कल वाले वीडियो में जरूर बताऊंगा, लेकिन तब तक आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताएं, क्योंकि मुझे भी पता चले कि मेरे वीडियो कितने लोग देखते हैं। ठीक है, तो इसका उत्तर सभी भी कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताएं। ये प्रश्न देख लो आप, जोधपुर व जैसलमेर के शासकों के मध्य परगना पोकरण के अधिकार को लेकर जो विवाद हुआ था उसका निपटारा किस शासनकाल में किया गया। ठीक है दोस्तों, अब आगे वाला प्रश्न देखते हैं। बहुत बढ़िया प्रश्न है गुरुजी, देबारी समझौता तो वीडियो भी करेडो देख लियो, ठीक है, बोर्ड पर समझा के। तो देबारी समझौता किन शासकों के मध्य हुआ था? अजीत सिंह सही है मारवाड़ को, मिर्जा राजा जय सिंह सही है, क्योंकि मिर्जा राजा जय सिंह सही है कि बताओ दिखाना, क्योंकि ये तो मिर्जा राजा जय सिंह है एक सवाई जय सिंह है, मिर्जा राजा जय सिंह नहीं है, सवाई जय सिंह है, पहलो गलत हो गयो। दूसरे के अंदर मारवाड़ का अभय सिंह नहीं था, दूसरो गलत हो गयो। तीसरो देख लिया, अजीत सिंह हो मारवाड़ को बिल्कुल हो, सवाई जय सिंह हो, हो मेवाड़ को महाराणा अमर सिंह है प्रथम, वो फिर गलत हो गया गुरु जी का, प्रथम क्या लिया है, ठीक है। तो देखा ना आगलो की है, आगलो है ऑप्शन के अंदर देखो अजीत सिंह है, ठीक है, सवाई जय सिंह ठीक है, मेवाड़ महाराणा अमर सिंह सेकंड, एकदम सही उत्तर है। देबारी समझौता तीन रियासतों के मध्य हुआ था, अजीत सिंह है सवाई मारवाड़ का था, सवाई जय सिंह कछवाहा वंश वंश आमेर का था, और मेवाड़ का महाराणा कौन था? अमर सिंह द्वितीय। इसके बारे में मेरा वीडियो डाला हुआ है 1707 देबारी समझौता, कोई बताते हैं 1708 देबारी समझौता 1708 है कन्फर्म, ठीक है, और ये देख लेना।
आप ये वीडियो सारा का सारा मेरा वीडियो के अंदर बताया हुआ है आपको। उसके बाद एक क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अठारह सौ नवासी में किस शासक ने, अठारह सौ नवासी में किस शासक ने समाज सुधारक संस्था वाल्टर कर्त राजपूत हितकारिणी सभा का गठन किया था? बताओ भाई, कौन सा करियो? फतेह सिंह करियो, भूपाल सिंह करियो, सज्जन सिंह करियो, स्वरूप सिंह करियो? बताओ भाई सारा का सारा जल्दी जल्दी। पंद्रह सौ नवासी में किस शासक ने, बताओ, वाल्टर कर्त राजपूत हितकारिणी सभा का गठन किया था? कौन सो है? फतेह सिंह, भूपाल सिंह, सज्जन सिंह, स्वरूप सिंह। बता दूंगे ये, बताओ बताओ कमेंट के लाइव चैट के अंदर बता दो, कमेंट से कोई अभी बाद में बता देना, कमेंट में जो क्वेश्चन है अभी लाइव चैट में बताते रहो। वीडियो को शेयर करो भी सारे के सारे। मैं बता देता हूँ आपको, इसका उत्तर होगा फतेह सिंह। फतेह सिंह कैसे होगा? अठारह सौ तिरासी के अंदर राजा बना था, कौन बना था? फतेह सिंह, और 1930 तक रहा था। तो अठारह सौ तिरासी में राजा बने, आकद है अठारह सौ नवासी के अंदर है, ठीक है। तो नवासी के अंदर है, तो उस वक्त क्या हुआ था, एजीजी था वाल्टर ने राजपूत हितकारिणी सभा का गठन किया था। तो उस समय एजीजी कौन था? वाल्टर था, ठीक है। तो वाल्टर कर्त यानी वाल्टर के द्वारा ये राजपूत हितकारिणी सभा का गठन किया गया था। तो किसके समय किया गया था? याद रखना, फतेह सिंह के समय किया गया था। क्यों करियो गुरुजी? इसका उद्देश्य था कि राजपूतानी में जो व्याप्त सामाजिक बुराई है उसे क्या की जाए, सामाजिक बुराइयों को समाप्त किया जाए, इसके उद्देश्य से इसका गठन किया गया था। और फतेह सिंह के समय आपको पता ही होगा, राजस्थान का सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा अहिंसात्मक बिजोलिया किसान आंदोलन हुआ था, ठीक है। सुन राणा फतमाल रे प्रजा पुकारे रे, वो कहावत सुनी होगी आपने, बिजोलिया किसान आंदोलन वाले देख लेना वीडियो। साथ में भाई आपको पता ही है, मैं कल भी बोला था, अंशु जी के ट्रिक अपना यूट्यूब चैनल है, अंशु जी के ट्रिक के अंदर वहाँ पर भी आप सारी क्लासें अटेंड जरूर करें। जितने भी विद्यार्थी ये वीडियो देख रहे हैं लाइव, तो मैं उन सभी को बता रहा हूँ वहाँ पर ये क्लास जरूर अटेंड करें, ठीक है। आज आगे वाला क्वेश्चन, रूपादय का संबंध जोधपुर के किस राजा से है? गुरुजी रूपादय तो थार नहीं सुनिया, कोई और दाय लिया हुआ। देखो रूपादय को संबंध कौन सा राजा हुआ बताओ भी सारा का सारा, फिर मैं बताऊं थाने। तो रूपादय का संबंध है वो किससे है बताओ? रूपादय का संबंध जोधपुर के किस राजा से था? अजीत सिंह है, जसवंत सिंह है, उदय सिंह है, मान सिंह है, बताओ भाई। जसवंत सिंह नहीं है क्योंकि जसवंत सिंह का पुत्र था जिसका नाम क्या था? उदय सिंह था, नहीं अजीत सिंह था, ठीक है। और उदय सिंह नहीं है, मान सिंह नहीं है, इन दोनों को छोड़ दो। अब बात करांगा आप अजीत सिंह के बारे में। नाम की है रूपादय। रूपादय नाम को नहीं हो, नाम तो उठे गोरादय। किसने पालन पोषण किया था अजीत सिंह का? अजीत सिंह का पालन पोषण किया था गोरादाय ने। किसने किया था? गोरादाय ने अजीत सिंह का पालन पोषण किया था, इसलिए गोरादाय को क्या कहा जाता है? मारवाड़ की पन्ना दाई कहा जाता है, पन्ना दाई। तो गुरुजी पन्ना दाई कौन यही बता दो सागे सागे। पन्ना दाई, पन्ना दाई जिसने अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर बनवीर के हाथों से किसे बचाया था?
महाराणा प्रताप के पिता उदय सिंह को बचाया था, वो पन्ना दाई की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अजीत सिंह का जो संबंध है वो रूपादाई से था, ठीक है, क्योंकि रूपादाई यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर नाम आएगा गोरादाई या रूपादाई, बात एक ही है। और इनको क्या कहा जाता है, मारवाड़ की पन्नादाई कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। कैसे लगे आपको क्वेश्चन, जो मैंने क्वेश्चन पूछे हैं वो आप जरूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताएं, ठीक है। जो भी प्रश्न मैंने आज आपको पूछे हैं वो सारे के सारे मुझे बताएँ। तो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ सभी को समझ में आ गया होगा। साथ साथ में लिखते रहना जो एक्स्ट्रा बातें करवाई है मैंने। तो सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत, गुड नाइट। ठीक है दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, सो जाओ सारा, ठीक है।